शिरी शिवाईने मुस्तुभ्याम हरहर महादेव अनपूर्णा जैनती पर मापार्वती के अरातना करना चाहिए मापार्वती के अरातना करने से अनकी कभी कमी नहीं होगी प्रतिवर्ष मार्ग शीष महा के शुक्ल पक्षकी पूर्णी मतिथी के दिन अनपूर्णा जैन्ती मनाई जाती है अनपूर्णा जैन्ती माता पार्वती को समर्पी थे इस दिन लोग मा पार्वती की पूजा अर्जना करते हैं अनपूर्णा जैन्ती हैं 19 दिसंबर को होनी है इस सार माननेता के अनुसार एक बार धर्ती पर अन्न की कमी के कारण प्राणी अन्न को तरसने लगे थे उस दोरान लोगों के कस्ट को हरने के लिए माता पारवती ने अन्न की देवी अनपुर्णा का रूप धरण किया था और प्रदवी पर अफ्तरित हुई थी हिंदु धर में माननेता के अनुसार इस दिन मानपुर्णा की सच्च दिल से पूजा अरजना करने से परिवार में कभी अन्न जल धन धानने की किल्लत नहीं होती है आईए जानते हैं इस दिन के महद्व पूजा के बारे में अन्पुर्णा जैनती को मनाने का मुख्य लक्षे लोगों के अन्न का महद्व को समझाना था ऐसा कहा जाता है कि अन्न का कभी निरादा नहीं करना चाहिए ना ही अन्न की बरबादी करना चाहिए अन्पुर्णा जैनती के दिन रसोई में सफाई करनी चाहिए इस दिन गेस स्टोव अन की पूजा करना चाहिए इसके साथ ही इस दिन अन का दान करने से विशेशखल प्राप्त होता है अनपूण जिनती के दिन सुरदय होते ही जनान करें पूजा के स्थान पर रसोई को अच्छी तरह से साफ करें गंगाजल छिड़कें हल्दी कुमखुम से या तो आप जो रसोई घर के चूले पे आप स्वास्तिक बनाईए या उसकी एक दीवार पर आप स्वास्तिक बनाईए हल्दी कुमखुम से अक्षय पुष्प चड़ाईए एक घी का दीपक ज़रूर लगाईए हाज चोड़कर प्रात्ना कीजिए हे अनपूर्णा मा आपकी क्रपा हम पर सदेव बनी रहे इन हातों से हमेशा दान होता रहे एसी क्रपादस्टी हम पर बनाई रखियेगा ऐसे ही और उपाई और वीडियोस के चेनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए हरहर महादेव शिरी शिवाई नमस्तु भ्याम